सुप्रभात स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आज हम पढ़ेंगे आपकी हिंदी व्याकरण किताब से पाठ नंबर पाँच, लिंग। और आज हम समझेंगे कि लिंग क्या होता है और इसे कैसे बदला जाता है। चलिए शुरू करते हैं। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसकी पुरुष या स्त्री जाति के होने का पता चलता है, उसे लिंग कहते हैं। लिंग के दो भेद होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। पुल्लिंग यह बोध कराता है कि हम किसी पुरुष जाति के बारे में बात कर रहे हैं और स्त्रीलिंग यह बोध कराता है कि हम किसी स्त्री जाति के बारे में बात कर रहे हैं। चित्रों को देखें और इनके नीचे लिखे शब्दों को ध्यान से पढ़ें। लड़का, राजा, आदमी, लड़की, रानी, औरत। ऊपर दिए गए चित्रों में लड़का, राजा, आदमी शब्दों से इनकी पुरुष जाति होने की पहचान हो रही है। इसी प्रकार नीचे दिए गए चित्रों में लड़की, रानी तथा औरत शब्दों से इनके स्त्री जाति होने की पहचान हो रही है। अर्थात लिंग पुरुष या स्त्री जाति की पहचान कराता है। जिन शब्दों से पुरुष जाति के व्यक्तियों, प्राणियों, वस्तुओं, स्थानों और भावों का बोध होता है, उन्हें पुल्लिंग कहते हैं। जैसे कबूतर, आदमी, आम, तकिया, स्टेशन, बैंगन, दरवाज़ा, लड़का। यह सारे शब्द हमें पुल्लिंग जाति होने का बोध कराते हैं। जिन शब्दों से स्त्री जाति के व्यक्तियों, प्राणियों, वस्तुओं, स्थानों और भावों का बोध होता है, उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे लड़की, रानी, चील, लीची, भिंडी, औरत, रजाई, खिड़की। यह सभी शब्द स्त्रीलिंग होने का बोध कराते हैं। आओ कुछ और पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्दों को जानें। पुल्लिंग राजा, मजदूर, फूल, टेलीफोन। यह शब्द पुल्लिंग शब्द हैं। स्त्रीलिंग गाय, बिल्ली, मुर्गी, गुड़िया। यह सभी शब्द स्त्रीलिंग है और इन शब्दों से स्त्री जाति होने का बोध होता है।
चलिए सीखते हैं लिंग कैसे बदले जाते हैं। पहला पुल्लिंग शब्द है बकरा। बकरा का स्त्रीलिंग बकरी, गुड्डा का गुड़िया, आदमी का औरत, नाई का नाइन, बैल का गाय, सेवक का सेविका, देवर का देवरानी, जेठ का जेठानी। और इस तरह आज हमने सीखा कि पुल्लिंग से स्त्रीलिंग कैसे बदला जाता है।